मैं पूछना चाहता हूं sonia gandhi से और Rahul gandhi से कि यदि वो इस तरह की घोषणा कर रहे हैं कि जो भी Kisan andolan में मारा जाएगा उसको पांच लाख रुपए, सरकारी नौकरी और जो गंभीर धाराओं में जेल के अंदर बंद हैं उनकी पूरी कानून का खर्चा Congress उठाएगी, तो क्या मैं पूछना चाहता हूं Congress से, क्या इसका मतलब जिन लोगों ने पुलिसकर्मियों को घायल किया, लाल किले में घुसकर संपत्ति को तोड़ा, तिरंगे का अपमान किया, ऐसे देश विरोधी गतिविधि करने वाले लोगों को क्या Congress बढ़ावा नहीं दे रही? क्या इस घोषणा के बाद यह माना जाए कि पंद्रह अगस्त में बड़े पैमाने पे हिंसा कराने के लिए ये कांग्रेसी, ये आप ये और ये अकाली दल मिलकर के खालिस्तानी मूवमेंट चलाने वालों के साथ नहीं मिल गए और सब मिलकर के एक सुर में केवल वोट लेने के लिए इतने नीचे गिर गए कि देश में कानून का उल्लंघन करने वाले, पुलिस पर हमला करने वाले, तिरंगे का अपमान करने वाले और सीधा कहूं तो खालिस्तानी आंदोलन चलाने वाले, ऐसे लोगों को यह Congress मदद करने जा रही है। नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। पंजाब सरकार Kisan andolan के नाम पर जो दिल्ली को घेर कर लोग बैठे थे और जिन्होंने कानून की अवमानना करके देश के लाल किले पर चढ़ाई कर दी थी और हिंसा की थी, तीन सौ से अधिक दिल्ली पुलिस के जवानों को तलवार, लाठी, डंडों से मारकर घायल कर दिया था, जिनकी वजह से अराजकता दिल्ली के अंदर हुई और जिनका लिंक खालिस्तानी मूवमेंट वालों से निकला, जिसके कारण दीप सिद्धू को पुलिस ने बड़ी मुश्किल से खोजकर जेल के अंदर बंद किया। अब पंजाब सरकार ऐसे सभी अपराधियों को कानूनी सलाह देगी, वो भी मुफ्त। और आपको बताएं, इससे बढ़कर पंजाब सरकार ने, ये Congress की सरकार ने सारी हदें पार करते हुए पहले ही घोषणा की है कि जो भी लोग इस हिंसा में, जो ये धरना प्रदर्शन चल रहा है, इसमें चाहे वो कोरोना से मरे चाहे अपने आप मरे, उन्होंने कहा जो जेल में है उनको एक परिवार के किसी सदस्य को सरकारी नौकरी, पांच लाख रुपए, ये पहले ही घोषणा कर चुकी है। लेकिन अब जबकि दिल्ली पुलिस को तलाश है, हरियाणा की पुलिस में कई सारे केस दर्ज हैं, जो बवाल करने वाले लोग हैं उनके खिलाफ गंभीर धाराओं में केस दर्ज हैं, ऐसे में Congress की सरकार उनको बचाने के लिए पूरी ताकत लगा रही है और घोषणा कर दी कि सरकारी नौकरी भी देंगे, पांच लाख रुपए भी देंगे और जो भी कानून में खर्चा आएगा कोर्ट कचहरी का, उसको Congress की amrinder singh की सरकार पूरा वहन करेगी। अब सवाल यह उठता है कि Congress की सरकार ऐसी घोषणा क्यों कर रही है? आपको बताएं, इसके लिए बीजेपी के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने पहले ही ये बात बोली थी कि ये जितने भी आंदोलनकारी हैं, इस आंदोलन में कोई भी किसान नहीं है, आड़ती हैं, कांग्रेसी हैं, आपीय हैं या अकाली दल के लोग हैं, यानी पार्टियों का आंदोलन है, किसानों का आंदोलन नहीं है। उसको सब मना कर रहे थे, लेकिन अब इनकी पोल खुली है। अगर इसमें कांग्रेसी नहीं है तब ये कांग्रेसी नहीं है तो ये क्यों ऐसा कर रहे हैं? और आपको बताएं, अभी तक पंजाब सरकार ने बाकायदा इसके लिए एक कमेटी बनाई है और एक Congress के एमएलए हैं कुलदीप वैद, उन्होंने एक कमेटी बनाई है और वो कमेटी में आम आदमी पार्टी के विधायक भी हैं और अकाली दल के भी हैं, और बनाकर उस कमेटी को बाकायदा वो किसानों के घर जाके मिल रहे हैं जिनके परिवार से कोई ना कोई लोग मरे। अब इसमें आप देखिए क्राइटेरिया कुछ नहीं है, कोई कोरोना से मर गया, कोई स्वाभाविक मौत मर गया, गांव वाले नाम लिखवा देते हैं ये जी आंदोलन में गया था, इसका भी नाम लिख लो। यानी Congress ने इस तरह का काम जैसे पहले किया है कि आतंकियों की मदद करने के लिए कोर्ट कचहरी तक खटखटाए, जिसके लिए बाटला हाउस कांड हुआ तो sonia gandhi कह रही थी रात तक सो नहीं पाई। उनका दिल आतंकवादी और देश विरोधी गतिविधियों में लिप्त लोगों के लिए हमेशा धड़कता है। और sonia gandhi की बेचैनी यही है कि जो देश विरोधी लोग हैं वो इस देश में परेशान नहीं होने चाहिए, Congress उनके साथ खड़ी है। और इसी तरह से आप देखिए बाटला हाउस कांड में पुलिस वाले शहीद हुए, जिन पुलिस वालों को गोली लगी उनके बारे में एक शब्द Congress ने नहीं बोला। sonia gandhi की नींद अगर खराब हुई, उनके पेट में दर्द अगर हुआ तो आतंकवादियों के मरने पर हुआ, जिसके कारण आपको बताएं पुलिस वालों को मोरल डाउन किया गया और पुलिस वालों के हौसले पस्त हुए कि हम तो इतनी मेहनत कर रहे हैं, जान हथेली पर लग रहे हैं और इसके बाद हमें क्या मिल रहा है, हमें कोर्ट कचहरी में धकेला जा रहा है। Congress का यही चरित्र है और यह चरित्र इस बार ये किसान आंदोलन को हवा देने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। आप मुझे बताइए, मैं पूछना चाहता हूं sonia gandhi से और Rahul gandhi से कि यदि वो इस तरह की घोषणा कर रहे हैं कि जो भी किसान आंदोलन में मारा जाएगा उसको 5 लाख रुपए सरकारी नौकरी और जो गंभीर धाराओं में जेल के अंदर बंद हैं उनकी पूरी कानून का खर्चा Congress उठाएगी, तो क्या मैं पूछना चाहता हूं Congress से, क्या इसका मतलब जिन लोगों ने पुलिसकर्मियों को घायल किया, लाल किले में घुसकर संपत्ति को तोड़ा, तिरंगे का अपमान किया, ऐसे देश विरोधी गतिविधि करने वाले लोगों को क्या Congress बढ़ावा नहीं दे रही? इससे तो एक तरह से Congress ने घोषणा कर दी कि इस देश में पुलिस को मारो, हमला करो, सड़क को घेर के बैठ जाओ, लोगों को हमला कर दो, लाल किले का अपमान करो, Congress आपके साथ है। क्या इस घोषणा के बाद ये माना जाए कि 15 अगस्त में बड़े पैमाने पे हिंसा कराने के लिए ये कांग्रेसी, ये आप ये और ये अकाली दल मिलकर के खालिस्तानी मूवमेंट चलाने वालों के साथ नहीं मिल गए हैं। अगर आप बताइए कि आज ये ये घोषणा कर रहे हैं कि जो जेल में बंद हैं या जिनके खिलाफ एफआईआर पुलिस ने की है, दंगे की, हिंसा की, लाल किले कांड की, उनको हम छुड़वाने में पूरी ताकत लगाएंगे, उनको आर्थिक पैकेज देंगे, उनको सरकारी नौकरी देंगे, तो कल को पूरी होड़ मचेगी उसी तरह जिस तरह पन्नू ने घोषणा करी थी कि जो लाल किले की जगह खालिस्तान का झंडा लहराएगा मैं उसको ढाई करोड़ रुपए दूंगा। इस घोषणा के बाद पन्नू के खिलाफ केस करने की बात हो रही थी, उसके खिलाफ एफआईआर हुई, यहां चर्चा हुई, लोग कह रहे थे कि पन्नू ने ये ढाई करोड़ की घोषणा की, जिसके कारण बहुत सारा ये किसान आंदोलन में फर्जी किसान जो बैठे थे इनके मन में लालच आया कि भाई जो भी इस काम को करेगा उसको ढाई करोड़ मिलेंगे, चलो लाल किला। और इसलिए जिनको लाल किला नहीं जाना था वो भी लाल किला गए, क्योंकि उनको पन्नू ने विदेश में बैठे हुए ये घोषणा कर दी थी कि जो भी तिरंगे को उखाड़ फेंकेगा, जो भी वहां खालिस्तान का झंडा लहराएगा लाल किले पे, मैं उसको ढाई करोड़ दूंगा। तो उस समय बड़े पैमाने पर हिंसा हुई, हम सबने देखा। अब इस हिंसा को और ज्यादा बढ़ाना चाहती है Congress, और यही इंटेलिजेंस इनपुट हमारे दिल्ली पुलिस के पास थी, जिसके बारे में पहले भी न्यूज में आया है कि 15 अगस्त को खालिस्तानी मूवमेंट को बड़े पैमाने पे किया जाएगा। अब बड़े पैमाने पे किया जाएगा तो लोगों को एक डर है पुलिस का, डर है केंद्रीय सुरक्षा बलों का, डर एक सरकार का है कि यदि वो दिल्ली में उपद्रव करेंगे, लाल किले की तरफ कूच करेंगे, जहां देश के प्रधानमंत्री तिरंगा फहराने के लिए जाएंगे, वीवीआईपी मूवमेंट होगी, हम उसको डिस्टर्ब अगर करेंगे तो पुलिस हमारे खिलाफ एफआईआर करेगी। हो सकता है पुलिस लाठी चार्ज करे, और अगर पुलिस पे हमले हुए तो हो सकता है गोली भी चलानी पड़ जाए पुलिस को। तो अब Congress खुली घोषणा कर रही है कि जो भी आतंकी गतिविधि करेगा, यह आतंकी गतिविधि है कि आप ट्रैक्टर लेकर 15 अगस्त के दिन दिल्ली की सड़कों पर तांडव मचाएं, पुलिस को मारें, देश के लाल किला जो देश की धरोहर है उसको घेर लें और वहां हिंसा को अंजाम दें। तो Congress इस घोषणा से बड़े पैमाने पे देश में हिंसा कराना चाहती है। यह Congress की जो घोषणा हुई है कि जिनके खिलाफ एफआईआर हुई है उनको Congress मदद करेगी, और वो मदद करनी उन्होंने शुरू भी कर दी है। अभी तक 230 लोगों को उन्होंने स्क्रूटनी की है और ऐसा बताया जा रहा है कि 400 लोग उनकी लिस्ट बनी है गांव-गांव में जाकर। ये आम आदमी पार्टी, ये आपके अकाली दल वाले और Congress सब मिल गए और सब मिलकर के एक सुर में केवल वोट लेने के लिए इतने नीचे गिर गए कि देश में कानून का उल्लंघन करने वाले, पुलिस पर हमला करने वाले, तिरंगे का अपमान करने वाले और सीधा कहूं तो खालिस्तानी आंदोलन चलाने वाले, ऐसे लोगों को यह Congress मदद करने जा रही है जो देश के लिए बहुत खतरनाक और बहुत भयंकर है। ऐसे में तुरंत आपको बता रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट को संज्ञान लेना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट इन लोगों को, जिन लोगों ने यह घोषणा करी है, उनके खिलाफ कार्रवाई करे, कैप्टन amrinder singh को तुरंत रोके, नहीं तो ये देश के टैक्स पेयर का पैसा इसी तरह आतंकवादियों पर लुटाते रहेंगे। और Congress का ये कल्चर रहा है, चाहे वो 26/11 की घटना हो मुंबई की, चाहे फिर वो बाटला हाउस की हो, इनके दिल में अगर कोई दर्द पैदा होता है तो वो इस देश में आतंकवादियों के लिए, इस देश विरोधी गतिविधि करने वालों के लिए ये हमेशा रोते हैं। देश के सैनिक, देश के सिपाही, देश की पुलिस, देश के सुरक्षा बलों के लिए इनके दिल में जरा भी दर्द पैदा नहीं होता। आप देखिए कि जब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ, एक शब्द नहीं बोला किसी कांग्रेसी Rahul gandhi, sonia gandhi ने कि हमारे देश की सेना ने अच्छा किया है। सवाल उठाया, सर्जिकल स्ट्राइक तो हुआ ही नहीं है। इसी तरह बाटला हाउस हुआ, इसी तरह सीए के विरोध में हमारे दिल्ली के अंदर दंगे हुए, पुलिसकर्मी घायल हुए, आईबी का अफसर मारा गया, एक शब्द कांग्रेसी ने नहीं बोला। और यहां आप ये जो बैठे हैं वो मदद कर रहे हैं उन लोगों की जिनके खिलाफ केस दर्ज दिल्ली पुलिस ने किए। तो सवाल उठता है कि इस देश की पुलिस फिर क्यों किसी के खिलाफ एफआईआर करेगी? खुली छुट्टी दे दो भाई, मारो काटो कुछ भी करो, क्योंकि तुम्हें छोड़वाने के लिए तो Congress आ ही जानी है। अगर Congress अपना पैसा इस बात में खर्च करना चाह रही है और कैप्टन amrinder singh खर्च कर रहे हैं, Congress खर्च नहीं कर रही, ये लोगों के टैक्स का पैसा है amrinder singh जी, जो आपकी जेब में है और केंद्र सरकार आपको देती है, राज्य का टैक्स आपको देता है टैक्स पेयर, उस पैसे को आप आतंकवादियों को छुड़ाने के लिए काम करोगे? उस पैसे का इस्तेमाल आप हिंसा में मारे हुए, यानी कि कोई कोरोना में मर गया अगर यहां आकर के अपनी गलती से वैक्सीन नहीं लगाई, आप उन लोगों को 5 लाख रुपए और सरकारी नौकरी दोगे? अरे सरकारी नौकरी देने का शौक है, आप वाहवाही करना चाहते हो, वोट बैंक बढ़ाना चाहते हो तो गरीबों को दो। पंजाब के अंदर भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो झुग्गी झोंपड़ी में रह रहे हैं। पंजाब के अंदर भी आज भी ऐसे सिख लोग हैं जो बहुत छोटा काम कर रहे हैं, उनके पास घर नहीं है, उनके पास खाने को भरपेट रोटी नहीं है। ऐसे लोगों को दो, आपको वोट मिलेगी। आपको वोट ही लेनी है तो आप खालिस्तानियों का समर्थक छोड़िए, आप देशभक्तों का समर्थन करिए। लेकिन आप जिस तरह का काम कर रहे हो उस तरह से आप Congress का, आप पुलिस का, देश की पुलिस कर्मियों का मनोबल डाउन कर रहे हो। कल को कोई पुलिसकर्मी अपनी जान हथेली पर लगकर क्यों किसी दंगाई को रोकेगा? और इसीलिए आपको बताऊं, देशवासी इस वीडियो के जरिए देखें और समझें। बहुत सारे मेरे देश के लोग ये कह रहे हैं कि सरकार कुछ करती क्यों नहीं, ये जो दंगा कर रहे हैं, ये जो बॉर्डर घेर के दिल्ली के लिए बैठे हुए हैं, इन पर डंडा बजाती क्यों नहीं? आप देखिए क्या है Congress का चरित्र। यदि modi जी आदेश दे दें कि इन सबको उठाकर जेल में डाल दिया जाए जो दिल्ली की सड़कों को घेर कर बैठे हैं, जिन्होंने पुलिस पे हमला किया, अगर इनके खिलाफ कार्रवाई करके इनको जेल में डाल दिया जाए, तो आप देखिए Congress का चरित्र देखिए, Congress इन सबको छुड़ाएगी, इनके लिए केस लड़ेगी और इनकी सरकारी नौकरी लगाएगी और इनको पांच-पांच लाख मुआवजे भी देगी। ये घोषणा amrinder singh ने नहीं, ये sonia gandhi के इशारे पे हुई है। sonia gandhi चाहती ये है कि इस देश में modi सरकार जब से आई है उसके बाद से देश की शांति जो चल रही है वो किसी तरह भंग हो, ताकि हमारे देश के बॉर्डर पर जो पाकिस्तान और चीन नजरें गड़ाए बैठा है उसको मौका मिले और वो हमारे देश की सीमा में दाखिल हो। ये चरित्र देशवासियों को समझना होगा और इस पे सुप्रीम कोर्ट को तुरंत फैसला लेना होगा और केंद्र सरकार भी इसमें संज्ञान ले कि कांग्रेसी इस तरह का काम ना कर पाए जिससे कि पुलिसकर्मियों का हौसला पस्त हो, पुलिसकर्मी घायल हुए, उनके लिए एक शब्द नहीं, और जिन्होंने मारा तलवारों से उनके लिए आप राहत पैकेज दे रहे हो। ये बहुत ही शर्मनाक है। वंदे मातरम।